बफेलो यानि की भैसा वैसे तो यह एक सीधा साधा घास खाने वाला जानवर है ये किसी जानवर से लड़ते भी नहीं है और हमेशा अपने जुंड में रहते हैं ये जानवर जितना शरीफ होता है जरूरत पढ़ने पर उतना ही खोखार भी बन जाता है क्योंकि जब बात ज जान बचाने के लिए किसी से भी भीड़ जाता है फिर सामने चाहे खतरनाक शेर ही क्यों नहों कुछ ऐसा ही इस भैसे ने भी किया है जरा इस वीडियो को गोर से देखिए कैसे ये सारे शेर मिलकर इस भैसे को मारना चाहते हैं और अपना शिकार बनाने की कोशिश करते हैं लेकिन वो कहते है ना जाकोरा के साईया मार सके ना कोई ऐसा ही कुछ इसके साथ भी होता है शिकार के दोरान इस भैसे का जुन्ड मदद के लिए पहुँच जाता है पहले एक भैसा आकर शेर को भगाता है फिर पूरा जुन्ड भी आ जाता है और बेचारे शेर को डर के मारे भागना पड़ता है लेकिन बात यहीं पर खतम नहीं होती है यह भैसा भी घुसे में होता है और अपना बदला लेने पहुँच जाता है फिर क्या था इसके घुसे को देखकर शेर भी गबरा जाते हैं और इसका सामना करने से ड़ते हैं शेरों के जुंड में तहलका मच जात है और वहां से शेर भाग जाते हैं लेकिन आज तो शेर का टाइम खराब चल रहा है एक दिन शेर भैसे को गलत जगे फस जाता है फिर आगे क्या होता है आप खुद ही देखलो भैसा शेर को मार मार के उसकी हालत कुछ ऐसी कर देता है शेर भी सोचता होगा कि मैंने किस से आज तो शेर को दिन में ही तारे नजर आ रहे होंगे और इसको यमराज भी दिखाई दे रहा होगा लेकिन क्या करे भाईया आज तो शेर का टिकट कटने वाला है शिकार करने वाला शेर खुद ही शिकार बन जाता है शेर अपनी जान बचाने की कोशिश करता है लेकिन भाई या भैसा तो आज घुसे में है वो इसको छोडने वाला नहीं है भैसा भी अपना बदला धोरा नहीं छोड़ता अपने सिंगों की मदद से शेर को जखमी करके धीरे धीरे मार देता है और कुछ देर के बाद शेर को लेनी यमराज पहुंच जाते हैं कियोंकि शेर मर चुका ह होता है दोस्तों आपको यह जानकारी कैसी लेगी वीडियो अच्छी लेगी हो तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना आपका एक लाइक हमारे लिए मोटिवेशन है